जी नमस्कार, स्वागत है आप सभी का an teaching के इस यूट्यूब फैमिली में। मैं हूं Aditya, AN teaching YouTube family की तरफ से। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। बहुत दिनों बाद हम लोग जो है हम जो है आपसे मिल रहे हैं, क्योंकि बीच में काफ़ी गैप हो गया था और कुछ कारणवश कुछ रीजन था जिसके कारण हम वीडियो नहीं बना पा रहे थे। अब से हम आपको चाहे वह किसी भी पात्रता परीक्षा, सीटेट या कोई भी अन्य पात्रता परीक्षा से संबंधित वीडियो हो या अन्य कोई भी अपडेट हो जो कि स्टेट, सीटेट इत्यादि से संबंधित हो, अब सारे अपडेट आपको चैनल पर प्रत्येक दिन आते रहेंगे। तो उसी कड़ी में आज हम लोग बात करते हैं कि कल जैसा कि आप सभी को पता है कि प्रारंभिक शिक्षक बहाली के लिए केस का मुद्दा जो चल रहा है उस पर कुछ फैसला होने वाला था और इसके बारे में कल जो है कुछ मुद्दा पर विचार हुआ, क्या हुआ था फैसला उसके बारे में बात करेंगे और प्रारंभिक शिक्षक बहाली के बारे में बात करेंगे। उसके बाद में कुछ स्टेट धांधली के बारे में, जैसा कि आप सभी को पता है कि वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, उस वीडियो में क्या है सच्चाई, कैसे क्या हुआ उसके बारे में थोड़ा सा बात करेंगे। और उसके बाद तीसरा जो सबसे ज़्यादा आप लोगों का अहम मुद्दा है, जो कम्युनिटी में अगर हम पोस्ट डाले हुए थे तो उसमें लगभग बहुत सारे स्टूडेंट ने, बहुत सारे शिक्षक बंधु ने या कमेंट किया सर स्टेट का कट ऑफ बताइए, स्टेट का कट ऑफ बताइए। तो आपका यह बहुत ही अहम सवाल है कि सर स्टेट का कट ऑफ क्या हुआ। कोई सोशल साइंस वाले तो वो पूछ रहे हैं कि सर हमारा इतना है, क्या हम, क्या मेरा रिजल्ट आ पाएगा। कोई साइंस वाले तो कह रहे हैं सर मेरा इतना है, क्या मेरा रिजल्ट आ पाएगा। तो बहुत लोगों का ये क्वेश्चन है। इस कंफ्यूजन को भी हम दूर करेंगे, क्या होगा स्टेट का कट ऑफ, इसके बारे में भी हम इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं प्रारंभिक शिक्षक बहाली की। तो आप सभी को पता है पिछले एक साल से, पिछले लगभग डेढ़ दो सालों से 2019 में ही जो है प्रारंभिक शिक्षक बहाली का एडवर्टीजमेंट निकाला गया था और कहा गया था कि तीन महीने में बहाली की प्रक्रिया को पूरा कर देगा, लेकिन डेढ़ साल प्लस होने जा रहा है। आप सोच सकते हैं इस शिक्षा विभाग ने या आप बिहार की शिक्षा व्यवस्था को आप समझ सकते हैं कितना ज़्यादा तंदुरुस्त है कि जो बात तीन महीने में कहा गया था कि हम पूरी कर लेंगे उसका डेढ़ साल होने जा रहा है। आप समझ सकते हैं इससे। और उस पर लगभग बिहार प्रारंभिक शिक्षक बहाली पर लगभग दो तीन केस ऑलरेडी चल रहा है। सबसे पहला तो केस यह हो गया कि प्राथमिकता को लेकर के कि डीएड और बीएड, मतलब कि डीएड को प्राथमिकता मिलेगा या नहीं मिलेगा, इस पर केस हुआ। दूसरा केस यह हो गया सीटेट दिसंबर को लेकर के, सीटेट दिसंबर भी इस बहाली में जो है भाग लेंगे। अब ये भी उस पर भी केस चल रहा है। मतलब लगभग लगभग आपको बता दें तो दो केस अभी करंट में चल रहा है और इस केस का फैसला कल आया और कल आ, कल जो सुनवाई था फैसला नहीं आया, सुनवाई में यह बातें कहा गया फैसला सुरक्षित है। 9 तारीख को, अर्थात 9 जो है नवंबर को, अक्टूबर में भी नहीं, 9 नवंबर को फैसला सुनाया जाएगा। उसी बीच आप सभी को पता है बिहार विधानसभा चुनाव भी है, लेकिन साहब कहते हैं, मतलब कि जो प्रारंभिक शिक्षक, जो प्राथमिक शिक्षा के निदेशक हैं, उन्होंने कहा कि बहाली पर आचार संहिता का या चुनाव का कोई असर नहीं पड़ेगा। कितना है सच्चाई वो तो आप खुद समझदार हैं, समझ सकते हैं, पढ़े लिखे हैं, बुद्धिजीवी हैं। आप सभी को पता है कि जो शिक्षा विभाग दावे कर रहा था कि तीन महीने में हम जो है इसका ज्वाइनिंग करा देंगे, उसका डेढ़ साल होने जा रहा है। अभी तक ज्वाइनिंग क्या कुछ कुछ मतलब उसका प्रोसेस का कोई अता पता ही नहीं है। अब कहा जा रहा है कि आचार संहिता पर कोई असर नहीं पड़ेगा। आप समझ सकते हैं कि चुनाव में सभी कर्मी, सभी कर्मचारी कितना ज़्यादा व्यस्त रहते हैं और सभी काम जो है जैसा का तैसा हो जाता है। क्यों? क्योंकि बिहार विधानसभा चुनाव, कोई भी चुनाव जो होता है तो सारे कर्मचारी का जो है चुनाव में ड्यूटी लग जाता है, तो काम करेगा तो करेगा कौन? यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल ये है। तो आप इसको संतावना समझ सकते हैं या कितना सच्चाई है वो आगे चलकर आपको पता लगेगा। इस पर खैर हम ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे। तो प्रारंभिक शिक्षक बहाली की स्थिति यह है, कुल मिलाकर अगर बोले तो बिहार की शिक्षा व्यवस्था पूरे तरह से बदहाल होते जा रहा है, इसमें कोई शक नहीं है। जहां पर वो गरीब छात्र छात्राएं जो छोटे बच्चे हैं, जो एक गुणवत्तापूर्ण शिक्षा लेना चाहते हैं, क्वालिटी एजुकेशन लेना चाहते हैं, क्वालिटी टीचर चाहिए उनके लिए, वह टीचर आज के डेट में रोड पर भटक रहे हैं दर दर, बीएड और सीटेट और बीटेट और स्टेट पास करके, लेकिन उनका नौकरी का कोई अता पता नहीं है। ये है बिहार की शिक्षा व्यवस्था। खैर इस पर ज़्यादा हम तीखा वार नहीं करेंगे क्योंकि बहुत लोग कमेंट में कहने लगते हैं कि सर सरकार पर आप तीखा वार नहीं कीजिए, लेकिन हम कहते हैं कि प्रजातंत्र है और हमको बोलने का अधिकार है। आप भी बोलिए, आप भी कहिए, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि प्रजातंत्र और प्रजातंत्र में बोलना कोई बुरी बात नहीं है, सीधी सी बात है, ठीक है। दूसरा पॉइंट हम लोग बात करते हैं अगर स्टेट धांधली का, तो स्टेट में धांधली खूब हुआ। अब यहाँ पर धांधली हुआ तो कल परसों जो है वीडियो वायरल हुआ।
सर ऐसा है कि हम लोग सेकंड शिफ्ट के सारे स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, हम लोग जेन्युइनली परीक्षा दे रहे हैं, सब लोग सर नीचे करके दे रहे हैं तो कोई देखेगा नहीं इधर उधर।
देखिए पता ही नहीं चल रहा था।
उसी में अचानक पता चल रहा है कि कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनके पास आराम से पूरी तरह प्रिंट आउट क्वेश्चन आंसर आ रहा है।
आंसर शीट आ गई।
कितने बच्चे हैं कुछ देखे आप लोग?
हम लोग सर
एक
तीन पकड़े।
सर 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 ऐसा है कि हम लोग जो भी बोलेंगे, हम लोग जो भी बोलेंगे वो, वो तो मालूम है नहीं, सीसीटीवी फुटेज में आप देखिएगा तो सब पता चल जाएगा कि कौन
आदमी बोलिए, एक आदमी बोलिए। डीओ साहब को बुला लीजिए। हाँ कोई दिक्कत नहीं, आप वो हम लोग
सर वो इलेक्ट्रॉनिक एविडेंसेस है ना सर।
कहाँ से था।
हम लोग सारी चीजें देखेंगे, लेकिन आप लोग कुछ देखे हैं तो बता सकते हैं तो
हाँ तो हम लोग बस यही कहा,
हाँ तो दो तीन लोग को तो सबने देखा।
बताइए कुछ आप लोग बोलना चाह रहे थे।
दो तीन लोग निकल गए, वो लोग तो निकल गए।
हमारे पास फोटो है सर।
फोटो है।
रोल नंबर रोल कोड दीजिए ना जिसको जिसको दिया गया।
सर हम लोग पकड़ के दिए वो लड़का को भी।
हार्ड कॉपी।
सिस्टम नंबर मालूम है।
अभी रुक जाइए।
सर वो लड़का को भी छोड़ दिया गया है।
एक एक आदमी रुकिए, भागिए नहीं।
लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल यह बनता है कि वीडियो वायरल होने के बाद आपको या हमको यह पता लगा कि सर स्टेट परीक्षा में धांधली हुआ है, लेकिन क्या इसके पहले जो परीक्षा हुआ था, हो सकता है उसमें भी धांधली हुआ लेकिन उसका वीडियो वायरल नहीं हुआ हो। हो सकता है अभी वीडियो वायरल होने का मतलब ये है कि बच्चे पकड़ लिए, स्टूडेंट जब पकड़ लिए तो उसका वीडियो बना लिए, वीडियो वायरल हो गया, हमको पता लग गया। लेकिन क्या आपको इससे पहले पता है कि जो पहले एग्जाम हुआ था उस पहले वाले एग्जाम में वीडियो वायरल नहीं हुआ, इसका मतलब ये नहीं कि उसमें धांधली नहीं हुआ। हो सकता है कि उसमें भी धांधली, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट हम नहीं कर सकते क्योंकि जो प्रोसेस था परीक्षा लेने का आप समझ सकते हैं, वहाँ पर थंब का कोई ये नहीं था। आ, आप समझ सकते हैं कि फिंगर वाला कोई थंब इंप्रेशन वहाँ पर नहीं लिया जाता था, वहाँ पर डायरेक्ट आपको एंट्री करा जाता था। और डायरेक्ट एंट्री का मतलब आप समझ सकते हैं कि उसमें सेटिंग करना या धांधली करना बहुत ही आसान था। मेरे समझ से आप लोग गए होंगे एग्जाम देने तो आप लोग देखे होंगे। लेकिन यहाँ पर सबसे पहली बात यह है कि अभी वायरल होने के बाद हमको पता लग रहा है कि हाँ परीक्षा में धांधली हुआ है, लेकिन पिछला जो एग्जाम हुआ है उसमें भी तो हुआ होगा, लेकिन उसका शायद वीडियो वायरल नहीं हुआ होगा। सवाल ये है। और तीसरा सवाल यह है कि विद्यार्थियों का प्रश्न का स्तर कठिन, जैसे नौ तारीख, दस तारीख और ग्यारह तारीख वाले जो साइंस के स्टूडेंट है वो तो कह रहे हैं कि हम सर कुछ बनाए ही नहीं है। और लाजमी बात है कि जिससे हम इस पर वीडियो भी एक बनाए थे कि मान लीजिए कि आपको मैट्रिक में पढ़ाई, मैट्रिक में आप पढ़ रहे हैं, अगर ग्रेजुएट लेवल का प्रश्न आपसे पूछ दिया जाए, वो भी बिना सिलेबस का, अगर ग्रेजुएट लेवल का पूछ रहे हैं तो कह दीजिए कि हम कहाँ से सवाल पूछने हैं, रट देगा लड़का, पढ़ लेगा, समझ लेगा, उसका रिस्क रहेगा। लेकिन बिना कहे आप कहाँ से कहाँ सवाल पूछ दिएगा, ये तो बहुत गलत है। और उनके साथ है हम लोग, ठीक है। अब उसके बाद में क्या हुआ कि स्टेट परीक्षा में जो साइंस वाले स्टूडेंट हैं, जो गणित वाले स्टूडेंट हैं, उन लोगों ने केस कर दिया है अब, ठीक है। अर्थात हाईकोर्ट में अब केस हो चुका है। स्टेट साइंस वालों, मैथ वाला जो दस और ग्यारह तारीख का था, उनके लिए केस हो चुका है कि हमारा परीक्षा जो है, जो परीक्षा का जो पैटर्न था, जो क्वेश्चन था, क्वेश्चन जो है अलग से आया है, मतलब सिलेबस से नहीं आया, तो इस पर केस हो चुका है। अब तीसरा हम लोग बात करते हैं, खैर उस पर ज़्यादा हमको बात करने की जरूरत नहीं है, जो होगा आपके सामने होगा, जैसे होगा आपके सामने होगा, ठीक है। और उसके बाद तीसरा सबसे बड़ा सवाल यह है कि stet cut off के बारे में बहुत सारे विद्यार्थियों का यह सवाल था, बहुत सारे लोगों का प्रश्न था कि सर stet cut off के बारे में बात कीजिए। देखिए stet cut off की जहां तक बात करते हैं तो यूट्यूब चैनल पर खूब चल रहा है state cut off, state cut off, state cut off, ठीक है। वैसे लोग वो stet cut-off को बता रहे हैं जो परीक्षा के आधारशिला को समझते भी नहीं है, और वे लोग stet cut-off को निर्धारित करें। आपको बता दें कि ऑनलाइन एग्जाम में stet cut-off आप निर्धारित कर ही नहीं सकते बिना आंसर किए आए हुए।
मतलब कि अगर आपके पास आंसर की नहीं आया है तो आप कट ऑफ का निर्धारण नहीं कर सकते। वो भी स्टेट, वो भी जो है आंसर की आने के बाद में भी उसका कट ऑफ निर्धारण करना बहुत कठिन है। क्यों कठिन है आप समझ सकते हैं, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया इसमें होने वाली है। और नॉर्मलाइजेशन में आपको पता ही नहीं लगेगा कि हमने 100 क्वेश्चन में 90 क्वेश्चन किया है तो हमको कितना परसेंटेज मिलेगा, और कोई स्टूडेंट 100 क्वेश्चन में 30 क्वेश्चन किया है तो उसको कितना परसेंटेज मिलेगा, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन का कुछ फंडा अलग होता है। वो नॉर्मलाइज करने के बाद में उसके उसके जो है रूल रेगुलेशन को ऐसा नहीं है पारदर्शित किया जाता है। आपको रेलवे में जो एग्जाम होता है या जो भी ऑनलाइन एग्जाम होता है उस सबको बताया जाता है कि कैसे हमने नॉर्मलाइज किया है। लेकिन वो सब कब होता है, जब आपको आंसर की और नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया के होने के बाद वो चीज़ें बताया जाता है कि हाँ इस तरह से हम नॉर्मलाइज किए हैं। लेकिन अभी ना नॉर्मलाइज हुआ है और ना ही आंसर की निकला है, तो आप कट ऑफ की बात कैसे कर रहे हैं। अब देखिए आपके सामने जो भी कट ऑफ आ रहा है, जो भी लोग ये कह रहे हैं कि इतना सही है तो आपका हो जाएगा, इतना सही है तो आपका हो जाएगा, बिल्कुल गलत। उस पर ध्यान मत दीजिए, नहीं तो आप नकारात्मक संवेदना में चले जाएंगे। आपको लगेगा कि मेरा हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा, लेकिन नहीं होगा। और आपको यह भी लगेगा कि मेरा नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, फिर भी आपका हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन की बात है। और नॉर्मलाइजेशन में होता यही है, चक्कर यही होता है कि नॉर्मलाइजेशन में आप सोचते कुछ और है और होता कुछ और है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। ऐसा नहीं कि आप कम बना है तो आपका रिजल्ट नहीं होगा। नॉर्मलाइजेशन में सबसे बड़ा फायदा ये, लाभ ये होता है कि आप कम भी बनाए फिर भी आपका रिजल्ट आ जाएगा। लेकिन गणित के विद्यार्थियों का कहना कि सर हम तो बनाए ही नहीं है, तो सही बात है, उनका भी एक अपना मुद्दा है कि सर हम तो बनाए ही नहीं है। मतलब 100 क्वेश्चन में हमको हमको ऐसा लगा ही नहीं कि हाँ एक कि इसमें से 2 4 10 क्वेश्चन हम पढ़े हुए हैं। और ये बात बिल्कुल सही है, उनका प्रश्न का स्तर बहुत ज्यादा कठिन था। जो लोग stet cut-off की बात कर रहे हैं उस पर ध्यान मत दीजिए, गलत कट ऑफ है, कट ऑफ कोई नहीं बता सकता है, हम आपको बता दे रहे हैं। इसीलिए वीडियो बनाना हमारे लिए, क्योंकि ये सब मुद्दा पर हम वीडियो बनाना चाहते नहीं है, लेकिन इसलिए बना है कि हम देखें कि बहुत सारे लोग कट ऑफ पर अब चर्चा करने लगे। कट ऑफ पर चर्चा करना अभी बिल्कुल मूर्खता है जब तक कि आंसर की नहीं आ जाता है। मतलब कि स्टेट परीक्षा का जब तक उत्तर कुंजी हमारे सामने उपस्थित नहीं हो जाता तब तक उस पर कट ऑफ पर हमारा जो विचार देना या कोई भी अपना विचार दे रहा है तो वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि उसको पता ही नहीं है। सबसे पहली बात तो ऑफलाइन एग्जाम जब रहता है तो ऑफलाइन एग्जाम में क्वेश्चन आपके सामने रहता है, आपको पता लग जाता है कौन क्वेश्चन हमारा सही है कौन क्वेश्चन गलत है। उसके हिसाब से आदमी कट ऑफ बता सकता है कि हाँ जो अधिकतम व्यक्ति है, अधिकतम स्टूडेंट है वो कितना से कितना के बीच में है, ठीक है, न्यूनतम स्टूडेंट कितना से कितना के बीच में, 100 से 120 के बीच में कितना लोग है, ये ये सब जो है पैमाना पता चल जाता है। कैसे? जब आपके सामने ऑफलाइन जो है ये रहता है, क्वेश्चन पेपर रहता है तब। और ऑनलाइन क्वेश्चन पेपर में आप समझ सकते हैं आपको क्वेश्चन तो याद ही नहीं रहता है, तो आप कट ऑफ के बारे में चर्चा कैसे कर सकते हैं? जब तक आपके पास में उत्तर कुंजी नहीं आ जाता है तब तक आप कट ऑफ के बारे में कोई भी चर्चा परिचर्चा नहीं कर सकते हैं।
तो ये है सबसे बड़ा सवाल। आप हमको जो भी कहिए कि सर आपने बताया नहीं, ठीक है, नहीं बताएंगे हम। क्यों बताएंगे जब तक, जबकि हमको वो बात पता नहीं है, ठीक है। हम बिहार विद्यालय परीक्षा समिति का कोई स्टाफ, परीक्षा समिति का कोई स्टाफ अगर होगा शिक्षा विभाग से जुड़ा, वो भी cut-off को नहीं बता सकता है, क्योंकि उसके, उसके पास भी वो पारदर्शिता नहीं है कि हम कैसे इस cut-off को रोको। एक यूट्यूबर या यूट्यूब बनाने वाले यूट्यूब चैनल पर बोलने वाला व्यक्ति कैसे cut-off को बता सकता है जब आपके पास में उत्तर कुंजी नहीं आया है तो। तो cut-off वाले जो व्यक्ति हैं, जो लोग cut-off देख रहे हैं, वो ध्यान मत दे cut-off पर। हमारा चैनल नहीं चलेगा या आप हमको नहीं देखे कोई दिक्कत नहीं हमको, लेकिन जो सही है सत्य है वही चीज हम आपको बोलेंगे। पिछले बार भी हम बहुत सारे बहुत सारे वीडियो में हम भी यह बात कहते थे कि देखिए हम जो भी बात बोलते हैं अपने अनुभव एक्सपीरियंस के आधार पर बोलते हैं, हम ये बात नहीं कहते कि मेरा बात हंड्रेड परसेंट सत्य है। पिछली बार जो एग्जाम हुआ था हमने कहा था, आप, आप देखे होंगे मेरा वीडियो, जब प्रीवियस वीडियो शुरू से आप जुड़े होंगे मेरे साथ में, तो हमने कहा था कि पिछली बार जो एग्जाम हुआ था सोशल साइंस का, सोशल साइंस में लिखा गया था कि मिक्स क्वेश्चन पूछने के कारण जो है परीक्षा को रद्द किया था। इस बार हम बोले थे कि दो सब्जेक्ट से पूछ क्वेश्चन आने का चांस है, ठीक है, ये बात नहीं कहे कि हंड्रेड परसेंट, लेकिन दो दो सब्जेक्ट से क्वेश्चन आया। तो आप उसके बारे में अगर साइंस की बात करें तो साइंस में वैसा नहीं हुआ, ठीक है। तो ये एक अपना एक्सपीरियंस आदमी कहता है, ऐसा नहीं कि हाँ किसी के द्वारा इंफॉर्मेटिव अधिकृत सूचना आ गया उसके द्वारा हम बोल रहे हैं। तो ये बात का ध्यान रखें कि जो लोग cut-off पर बात कर रहे हो cut-off पर बात पर ध्यान मत दें, नहीं तो नकारात्मक सोच आप में डेवलप होगा, आपको लगेगा कि मेरा हो गया है, आपको लगेगा कि मेरा नहीं होगा, ठीक है। तो cut-off पर आप चर्चा या कोई भी यूट्यूब चैनल वाला अगर बनाता है cut-off का वीडियो, आप उसको जो है मतलब मेरे हिसाब से उस पर ध्यान मत दिया कीजिए, क्योंकि cut-off जब तक उत्तर कुंजी नहीं आता तब तक cut-off बताना बहुत ही मुश्किल है, उसका संश्लेषण विश्लेषण करना बहुत ही मुश्किल है, ठीक है। तो ये कुछ डाउट थे जो हम आपके सामने क्लियर किए हैं और उम्मीद करते हैं कि तीनों प्रश्नों का जवाब आपको मिल गया होगा। बाकी आप सकारात्मक रहिए, पॉजिटिव रहिए। और उसके बाद में अगर हम लोग बात करें सीटेट के लिए, तो सीटेट के लिए हम एक वीडियो डाले हुए थे, इससे पहले डेमो वाला वीडियो डाले हुए थे, भाषा अधिगम और भाषा अर्जन, मतलब हिंदी शिक्षण के अंतर्गत में। तो आपको वो वीडियो अच्छा लगा, बहुत लोगों ने देखा, बहुत लोगों ने कमेंट भी किया। तो हम वीडियो को कंटिन्यू करना चाहते हैं। आप एक बार अगर हमारा वीडियो देख रहे हैं तो नीचे लिखिएगा सर कंटिन्यू कीजिए। कल परसों से हम सीटेट के लिए बहुत ही बेहतरीन शिक्षण का क्लास हम आपके सामने उपस्थित करेंगे, अगर आप कमेंट करेंगे तो। धन्यवाद, मिलते हैं आपको फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।